नमस्कार, welcome to education therapy. दोस्तों यहाँ पे हम विज्ञान का एक प्रश्न हल करेंगे। चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं। सबसे पहले 15 किलो द्रव्यमान की एक वस्तु 4 मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से गतिशील है। वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? हमको क्या निकालना है? गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी या जिसको हम ई नीचे के लिख के दर्शाते हैं, ये होता है half M V square. Background में थोड़ा खटपट की आवाज़ आ रही होगी तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा। जल्दी से इस प्रश्न को हम हल करते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी जो होता है उसका फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। हमको दिया क्या है? हमको वस्तु का द्रव्यमान दिया है एम बराबर पंद्रह के जी और वस्तु का वेग दिया है वी बराबर चार मीटर प्रति सेकंड। तो यही मान हम उठा के इसमें रख देंगे। चलिए यहाँ पे हम ये सारा मान इसमें रखते हैं। तो देखिए ई के होता है यानी काइनेटिक एनर्जी, के से काइनेटिक और ई से एनर्जी, ये होता है। यहाँ पे हम लिखेंगे हाफ इंटू एम, एम कितना है? एम है हमारा पंद्रह और वी है हमारा चार। तो चार को हम दो बार लिखना पड़ेगा क्योंकि वी स्क्वायर होता है। अब इसको हम सॉल्व कर दे कर देंगे तो दो से ये काट देंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा और इसको जब पूरा हल करेंगे तो हमारा आ जाएगा 120 जूल। एनर्जी है तो एनर्जी हमेशा जूल में आएगा, जिसको हम जे से दर्शित करते हैं। तो आपका जो इस प्रश्न का उत्तर होगा वो होगा 120 जूल। कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए धन्यवाद।